Hello guys, welcome back to our channel KN Academy. So discuss करते हैं लेटेस्ट हायरिंग्स के बारे में। सबसे पहले जो हायरिंग होने वाली है वो है Dassault सिस्टम के तरफ से। ओके, सो बेसिकली गाइस इसमें मैंने ऐसी हायरिंग अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में डिस्कस किया है जिसमें नंबर ऑफ ओपनिंग्स काफ़ी ज़्यादा होने वाली है, 100 एंड 200 प्लस आपके ओपनिंग्स होने वाली हैं and full time plus internships के बारे में हम बात करने वाले हैं। ओके, सो Dassault की जो हायरिंग है वो अप्रेंटिस के लिए है। They are hiring for freshers. यहाँ पे जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, आपके पास डिग्री होना चाहिए बी टेक और बी और एम टेक। सो इसमें टोटल फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। नॉलेज आपके पास थोड़ा सा front end technology like H T M L, C S S, JavaScript की नॉलेज होना चाहिए and deployment, continuous development, strong problem solving you should have. Basically Dassault में जब भी इंटरव्यू होता है तो उनका इंटरव्यू काफ़ी लेंदी होता है, तो उसके रिलेवेंट आपके पास सारी स्किल्स होना चाहिए। So this is for freshers, engineering graduate इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हायरिंग अगर मैं बात करूँ, नेक्स्ट हायरिंग गाइस यहाँ पे बे स्पायर की तरफ से होने वाली है data science internship. So guys ये भी आपकी काफ़ी अच्छी इंटर्नशिप है। नंबर ऑफ ओपनिंग्स आपकी 50 प्लस यहाँ पे होने वाली है। यहाँ पे स्टाइपेंड आपको मिलने वाला है as a data science. Guys अगर आप Data Science की फील्ड में करियर बनाना चाहते हैं तो आप इंटर्नशिप से स्टार्ट कर सकते हैं, बेसिकली अगर आपको एक्सपीरियंस लेना है। ओके सो गाइस ये काफ़ी अच्छी हायरिंग मुझे लगी है तो इसलिए मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, जिसमें जो मैं स्किल्स की मैंडेटरी है डेटा एनालिसिस की आपको नॉलेज होना चाहिए, जो रिलेवेंट स्किल्स आपके पास होना चाहिए Data Science के लिए, वो सारी स्किल्स यहाँ पे मेंशन्ड है, राइट। एंड यहाँ पे स्टाइपेंड आपको काफ़ी अच्छा मिलने वाला है, 20,000 तक भी मिल सकता है आपके परफॉर्मेंस के बेसिस पे once you are selected selected. Okay, यहाँ पे आपका इंटरव्यू राउंड होने वाले हैं बेसिकली उसी फील्ड के रिलेवेंट, सो बेस बारे में आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, नेक्स्ट हायरिंग अपॉर्चुनिटीज के बारे में हम डिस्कस करते हैं जो कि है Jupiter Network की तरफ से। They are hiring for software engineer intern 3, जिसमें आपका जॉब लोकेशन है बेंगलोर होने वाला है। एक काफ़ी अच्छी हायरिंग होने वाले है। रिक्वायरमेंट क्या है, कंप्यूटर साइंस और नेटवर्क इंजीनियर के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, बीई बी टेक। सो इसमें आपके बीई बी टेक के ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। नॉलेज आपके पास होना चाहिए C, C plus plus, Python में। Excellent analytical skills you should have and ability to work in team. So इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। वर्क डोमेन बेसिकली आपका क्या होने वाला है, cloud engineering, routing, switching, security, operating system, analytics and quality engineering. So आपका अगर ये वाला वर्क डोमेन है तो आपके लिए काफ़ी बेनिफिट होने वाला है अगर आपके पास रिलेवेंट उस वर्क डोमेन के रिलेवेंट कोई भी स्किल है। सो ओके, सो इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं। Jupiter Network की तरफ से हायरिंग होने वाली है। नेक्स्ट हायरिंग की मैं बात करूं जो है आपकी Sysprep की तरफ से, they are hiring for web developer intern. So guys इस वाले जॉब रोल के लिए लाइक वेब डेवलपमेंट तो सारे स्टूडेंट्स ही सोचते हैं, थर्ड ईयर के स्टूडेंट वो सेकंड ईयर के स्टूडेंट सभी वेब डेवलपमेंट की फील्ड में जाना चाहते हैं, सभी लोग वेब डेवलपमेंट सीखते भी हैं। इसको इंप्लीमेंट करने के लिए मैं इस हायरिंग अपॉर्चुनिटी में आपको अप्लाई करना है, अप्लाई कर भी सकते हैं। काफ़ी रिसेंट अपॉर्चुनिटी है, मुंबई आपका जॉब लोकेशन होने वाला है। एज ए इंटर्न आप यहाँ पे काम करने वाले हैं। रिक्वायरमेंट्स आप देख सकते हैं गाइस, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स आपके पास होना चाहिए, रिलेवेंट स्किल्स आपके पास होना चाहिए, H T M L, C S S, JavaScript, jQuery, A P Is, knowledge of full stack development की नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि एज अ वेब डेवलपर आप काम करेंगे तो Full Stack Development आपको आना चाहिए। सो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं as an intern. Okay, next अगर मैं बात करूं गाइस, यहाँ पे हायरिंग है Bridgelabs solution की तरफ से, जिसमें आपकी 20 ओपनिंग्स होने वाले हैं। इसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, बट अभी भी एप्लीकेशन क्लोज नहीं हुआ है, फिर से यहाँ पे ओपनिंग होने वाली है different job role Pune location के लिए।
प्रीवियसली हमने कुछ और लोकेशन के बारे में डिस्कस किया था एंड फोर से सिक्स लाख यहाँ पे सीटीसी आपका होने वाला है। इसमें बीटेक और एमटेक के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। पास आउट ईयर आपका है 21 से लेकर 22, सो ओनली दो बैच यहाँ पे एलिजिबल है, 21 एंड 22 के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। जो भी हमने इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी डिस्कस की है उसमें आपके रिसेंट ग्रेजुएट 23 एंड 24 बैच के स्टूडेंट्स भी अप्लाई कर सकते हैं guys. Okay, next hiring opportunity guys यहाँ पे होने वाली है आपकी Impac की तरफ से। यहाँ पे आपकी ओपनिंग्स होने वाली है 100 प्लस। एप्लीकेंट्स भी गाइस काफ़ी कम है, एक सौ उनतीस ही यहाँ पे एप्लीकेंट्स हैं, क्योंकि अभी काफ़ी स्टूडेंट्स को नहीं पता है तो अप्लाई नहीं किया होगा। एंड रिसेंट अपॉर्चुनिटी भी अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे आपका रिज्यूम रिव्यू भी जल्दी हो जाएगा, क्योंकि एप्लीकेंट्स बहुत ही ज़्यादा कम है, तो आपके यहाँ पे चांसेस बहुत ज़्यादा होने वाले हैं। कस्टमर सर्विस आपका यहाँ पे जॉब रोल होने वाला है एंड लोकेशन आपकी नोएडा एंड गुड़गांव होने वाली है। एंड कोई भी ग्रेजुएट इसमें अप्लाई कर सकता है। फाइव डेज आपका वर्किंग होने वाला है। So this is for customer service. इसमें आपके टेक्निकल ग्रेजुएट भी कर सकते हैं एंड नॉन टेक्निकल ग्रेजुएट भी अप्लाई कर सकते हैं अभी के लिए। एंड सीटीसी गाइस काफ़ी अच्छा होने वाला है, थ्री से लेकर सेवन एलपी आपका मैक्सिमम यहाँ पर सीटीसी होने वाला है। So guys I have discuss about multiple hiring opportunities and जिसमें आपके non tech and technical students भी अप्लाई कर सकते हैं। मोस्टली हमने टेक की भी डिस्कस किए, इंटर्नशिप डिस्कस किए full time. So I hope you like the video. So video को लाइक जरूर कर देना एंड कमेंट में आप अपना ब्रांच एंड बैच मेंशन कर देना। सो उसके अकॉर्डिंग मैं फिल्टर करके आपके लिए हायरिंग लाता रहूंगा। So thank you guys, thanks for watching.